गाइस फिर से एक बार प्रैक्टिकल सेशन में आपका स्वागत है। आज मैं एक ऐसा कंडीशन के बारे में बताने जा रहा हूँ जो इमरजेंसी है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन इमरजेंसी कंडीशन है। तो गाइस उससे पहले हम ग्लव्स पहनेंगे क्योंकि ये सेफ्टी पर्पस के लिए बहुत ज़रूरी है, खुद का सेफ्टी और पेशेंट का सेफ्टी। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर नहीं किया अभी तक तो, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ आते रहेंगे। Please subscribe and like the channel. So guys हम ग्लव्स पहन लिए दोनों और ये अपने नंबर के हिसाब से पहने। उसके बाद गाइस एक बीटी सेट हम लेंगे जो कि कनेक्ट करेगा ब्लड बैग को पेशेंट से। तो ये हमारा बीटी सेट है जो कि कनेक्ट कर देंगे। गाइस इससे पहले कि यह है ब्लड बैग, एक हम कागज़ पे बीटी नोट भी लिखते हैं, उसमें ब्लड बैग बैग नंबर होता है, blood का ग्रुप होता है, सब उसमें ऐड होता है और मिसमैच ना हो इसके लिए हम वो चीज़ चेक करते हैं। तो गाइस ये blood का जो बैग में है जो इजेक्टर होता है, मतलब इनकम और आउट गोइंग जो होता है उसमें blood का, तो गाइस हम उसको अच्छे से तोड़ेंगे कि ज़्यादा blood स्पिल ना हो, और उसको जैसे हम ये तोड़ रहे हैं उसको, then हम उसको कनेक्ट करेंगे इस बीटी सेट का जो एक साइड होता है उसको उससे very gently and tightly we have to connect that, so there should not be spilling of blood. तो गाइस ये हम बहुत ही जेंटली टाइटली और टाइटली ही हम उसमें इजेक्ट कर रहे हैं। तो ये हो गया। अब हम इसको टांग देंगे, जो ब्लड बैग होता है इसको हाइट में टांगना है ताकि blood इजी से नीचे चला जाए। अगर एक काम और करना है कि जो ब्लड पाइप है जो ब्लड बैग से आता है बीटी सेट में, उस पाइप में एयर नहीं होना चाहिए। उसके लिए हम थोड़ा सा blood को ना बाहर निकाल देंगे, फिर उसको अच्छे से फेंक देना है डस्टबिन में। तो ये हम निकाल रहे हैं ताकि एयर ना रहे, एयर रहेगा तो दिक्कत हो जाएगी उसमें पेशेंट को। तो गाइज़ ये हम एयर निकाल लिए पाइप से। अब इसको हम कनेक्ट कर देंगे इंट्रा कैथ से, कैनुला जो लगा हुआ ऑलरेडी पेशेंट में, तो हम ये उसमें कर देगा। जिसका स्पीड होता है टेन ड्रॉप पर मिनट की स्पीड से हम लोग देते हैं, ना ज़्यादा उससे स्पीड और ना स्लो। तो बहुत ही जेंटली हम इसको कनेक्ट कर रहे हैं उससे कि ज़्यादा मतलब स्पेल ना हो। गाइज अगेन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सो आगे भी important videos practically I will upload. So guys ये स्टार्ट हो गया और हम उसको वहाँ पे वो कर एडजस्ट कर रहे हैं टेन ड्रॉप पर मिनट। कोई emergency condition like chill fever और anything you should stop the BT and call SOD doctor को। उसके बाद फिर हम कोई इमरजेंसी ना हो। Thank you guys for watching.